Characteristic X-Rays और दूसरी तरह की X-Rays होती हैं कंटिन्यूअस X-Rays, हम इनका डिफरेंस भी इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। लेकिन पहले आप जरा अंडरस्टैंड करिए कि ये सीरीज और बाद में इन सीरीज के अंदर जो फर्दर के अल्फा और के बीटा हैं वो किस तरह से बनती हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं के अल्फा के बारे में। मुझे ये तो समझ आ गया कि के सीरीज इस वजह से है क्योंकि मेरा जो इंसिडेंट इलेक्ट्रॉन था उसने जाके के शेल में से एक इलेक्ट्रॉन को नॉकआउट किया और वहां से X-Rays निकलना शुरू हो गई, and that is the K series. अब जब यहां पे वैकेंसी जनरेट हुई तो सबसे पहले कौन आएगा इसको फिल करने के लिए? के के साथ कौन है? L। There is a possibility कि एल में से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके इसको फिल कर देगा। यहां से जो एक्सरे निकलेगी हम उसे के अल्फा एक्सरे बोलेंगे क्योंकि उसके बिल्कुल साथ वाले नेबर ने उसको फिल कर दिया। लेकिन पॉसिबिलिटी ये भी तो है ना कि एल से नहीं एम से एक इलेक्ट्रॉन जाके इसको फिल करे, पॉसिबिलिटी तो है। अब उसके नेबर ने नहीं, उससे नेबर से अगले वाले यानी सेकंड ऑर्बिट से आके वैकेंसी फिल हुई। इस केस में जो एक्सरे निकलेगी उसे हम के बीटा बोलेंगे। तो आपको समझ आया कि अल्फा और बीटा के स्पेस पे कहते हैं, अगर तो आपके बिल्कुल इमीडिएट नेबर आपकी वैकेंसी को फिल कर रहा है वो अल्फा सीरीज में जाएगा, अगर इमीडिएट नेबर नहीं उससे अगला वाला इलेक्ट्रॉन आके फिल कर रहा है वो बीटा सीरीज में जाएगा। यहां से इनकी एनर्जीज हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। मैं अगर के अल्फा एक्सरे की एनर्जी फाइंड करना चाहता हूं तो कैसे फाइंड करूंगा मैं? के अल्फा एक्सरे की एनर्जी, सबसे पहले energy of what? K alpha, वो बराबर होगा अल्फा के लिए किससे आना है उसने? एल से। इसका मतलब energy of L shell minus जाना किसमें है उसने? एनर्जी ऑफ के शेल के अंदर। ये आपके पास आ गई energy of K alpha x-ray. K beta की अगर बात कर ली जाए तो के बीटा क्योंकि वो मूव कर रहा है एम से कहां पे? के के अंदर, तो this energy difference वो के बीटा को जनरेट करेगा। अब जाहिर सी बात है कि एम और के का एनर्जी डिफरेंस ज्यादा हुआ as compare to L and K, तो इसका मतलब हुआ कि जो बीटा सीरीज होती है वो ज्यादा हाई एनर्जेटिक होती है, बीटा X-Rays की एनर्जी ज्यादा होगी। लेकिन इंटेंसिटी किसकी ज्यादा होगी, चांसेस किसके ज्यादा होते हैं? चांसेस ज्यादा होते हैं कि इमीडिएट नेबर आके फिल करेगा, यानी अल्फा की तादाद ज्यादा होगी, चांसेस इसके ज्यादा हैं, तो इंटेंसिटी अल्फा की ज्यादा होगी लेकिन एनर्जी बीटा की ज्यादा होगी, दो के बीटा तादाद में कम होंगे। तो अल्फा के बारे में अगर बात की जाए तो लिखा हुआ है suppose that one of the electron in the K shell is removed, यहां तक पता चल गया कि के सीरीज स्टार्ट हो गई है, thereby producing a vacancy और a hole in that shell. The electron from the L shell jumps to occupy the hole in the K. L से इलेक्ट्रॉन के को जब फिल करने के लिए जंप किया, thereby emitting a photon of energy H F K alpha, that is called K alpha X-ray, और उसकी एनर्जी आपके सामने मैंने यहां पर डिस्प्ले कर दी E L minus E K। जबकि बीटा एक्सरे क्या होगी, के बीटा, वो कहता है कि now suppose that कि एक इलेक्ट्रॉन एम से जंप करता है के को फिल करने के लिए, तो जो एनर्जी जो फोटोन निकलेगा that will be K beta X-ray, और के बीटा की एनर्जी हमारे पास ये आ गई E M minus E K। अब जरा इस ग्राफ को देख लो, तो ये ग्राफ आपको ये दिखा रहा है it is intensity versus wavelength graph. इसमें आपको दो पीक्स नजर आ रही हैं, ये दोनों पीक्स जो हैं ये बेसिकली Characteristic X-Rays को शो कर रही होती हैं। अब यहां पे आप जरा गौर करिए, ये जो कम इंटेंसिटी वाली है इसे हम के बीटा कहेंगे, ज्यादा इंटेंसिटी वाली को के अल्फा कहेंगे। लेकिन साथ ही साथ आपने एक और चीज नोट करनी है कि जो के बीटा है उसकी वेवलेंथ कम है as compare to the wavelength of K alpha, और वेवलेंथ कम होने का मतलब क्या है, एनर्जी ज्यादा है। ये ग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपके पास एनर्जी ज्यादा होने का मतलब कि एम से इलेक्ट्रॉन के में गया है, this energy difference is larger than L N K, इस वजह से के बीटा की एनर्जी ज्यादा है, इसलिए उसकी वेवलेंथ कम है, लेकिन क्योंकि इसके चांसेस भी कम है इस वजह से इसकी intensity is much less than that of K alpha. ये हो गया हमारे पास Characteristic X-Rays का एक डिटेल्ड ओवरव्यू, किस तरह से Characteristic X-Rays के अल्फा, के सीरीज, एल सीरीज या एम सीरीज या सो ऑन बनती हैं, और उन सीरीज के अंदर अल्फा या बीटा डिवीजन किस तरह से होती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इनको Characteristic X-Rays क्यों कहा जाता है। Characteristic X-Rays इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि we know their characteristics, हमें इनकी एनर्जी पता है, इनकी energy equal to the energy difference of the shells. और आपको पता है शेल्स की एनर्जी तो कभी चेंज होती नहीं है, they have fixed energy. इसका मतलब के अल्फा जब भी निकलेगी उसकी एनर्जी इतनी ही होगी, ना इससे कम ना इससे ज्यादा।
We know that उसकी एनर्जी कितनी है, वो फिक्स एनर्जी की एक्सरे है, that's why we know their characteristics. इस वजह से हम इनको Characteristic X-Rays का नाम देते हैं। अब Characteristic X-Rays के अलावा हमारे पास जो सेकेंड टाइप है that is continuous X-Rays. Characteristics के ऑपोजिट कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस X-Rays का मतलब है वो X-Rays जिनकी कोई फिक्स एनर्जी नहीं होती, कांस्टेंट कंटिन्यूअस एक रेंज के अंदर उनकी एनर्जीज एग्जिस्ट कर रही हैं। The continuous spectrum is due to the effect known as Bremsstrahlung और ब्रेकिंग रेडिएशन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ब्रेमस्ट्रालुंग इफेक्ट या ब्रेकिंग रेडिएशन। इस इफेक्ट की वजह से कंटिन्यूअस X-Rays जनरेट होती हैं। अब ये इफेक्ट है क्या? वो कहता है when a fast moving electron bombarded the target, they are suddenly slowed down on impact with the target. वो कहता है कि आपने जो इलेक्ट्रॉन भेजा है ना बाहर से, it's a fast moving electron, ये जैसे ही जाके टारगेट के साथ टकराएगा तो वो सडनली स्लो डाउन हो जाएगा। These impacting elements emit radiation. वो कहता है ये जो इलेक्ट्रॉन जो स्लो हो जाता है ना, ये रेडिएशन एमिट करते हैं, they are strongly decelerated. देखो बाहर से आपने एक इलेक्ट्रॉन भेजा, अंदर तो इलेक्ट्रॉन्स का अंबार लगा हुआ है, जैसे ही वो घुसेगा भीड़ के अंदर तो उसकी स्पीड बहुत कम हो जाएगी, यानी ये बड़ा स्ट्रांगली डीसेलरेट होगा और इतने स्ट्रांग डीसेलरेशन की वजह से वो अपनी एनर्जी को लूज करेगा। अब हो सकता है कि वो अपनी एनर्जी सारी की सारी एक ही कोलिजन में लूज कर दे। अगर ऐसा होता है तो मैक्सिमम एनर्जी का एक फोटॉन निकलेगा which equals to E V, वो आपके पास स्ट्रॉन्गेस्ट एक्सरे बनेगी। लेकिन ये भी हो सकता है कि वो अंदर जाए और भीड़ में हल्के हल्के से टकराए, थोड़ा सा इससे टकराया, थोड़ा सा इससे टकराया, और हर एक कोलिजन पे थोड़ी थोड़ी एनर्जी वो इमिट करे। अब जब थोड़ी थोड़ी एनर्जी इमिट करेगा तो छोटी छोटी एनर्जी की सॉफ्ट सॉफ्ट सी X-Rays निकलेंगी। इसका मतलब कि वो डिफरेंट एनर्जी की रेडिएशंस हो सकती हैं। हमें उनकी एनर्जी के बारे में कुछ नहीं पता। उनकी एनर्जी इंटायरली डिपेंड करती है on the strength of the collision. अब हो सकता है कोलिजन इतना सॉफ्ट हुआ कि एक्सरे की एनर्जी बहुत ही कम है, और हो सकता है कोलिजन इतना स्ट्रांग हुआ कि आपके पास सारी की सारी एनर्जी एक ही कोलिजन में निकल गई। तो अब यहां पे देखो, इस तरह से फिक्स एनर्जीज नहीं मिल रही, यहां पे हमें स्ट्रॉन्गेस्ट कोलिजन और वीकेस्ट कोलिजन के दरमियान एक रेंज मिल रही है। वो कहते हैं कि इस स्ट्रेंथ की रेडिएशन भी हमारे पास निकल सकती है, स्ट्रॉन्गेस्ट और वीकेस्ट इस स्ट्रेंथ की आपके पास एक्सरे भी निकल सकती है। तो ये जो रेडिएशंस आपके पास होती हैं जिनकी स्ट्रॉन्ग कोलिजन्स की वजह से, these are called hard X-rays. और जो हल्के हल्के सॉफ्ट सॉफ्ट से कोलिजन्स होते हैं, जो कम एनर्जी वाली X-Rays होती हैं, उनको सॉफ्ट X-Rays कहा जाता है। तो these are hard X-rays and these are soft X-rays based on their energies. तो अब आपको समझ आ गया कि X-Rays दो तरह की हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स और कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस की एनर्जी एक स्पेसिफिक वेवलेंथ से स्टार्ट होती है और वो एनर्जी एक स्पेसिफिक वैल्यू से बढ़ते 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 एक दूसरी वैल्यू तक जाती है और इसके दरमियान में कुछ भी हो सकती है। तो that's a basic difference between continuous and characteristic X-rays. Continuous में किसी भी एनर्जी की रेडिएशन वहां से निकल सकती है, उसका ताल्लुक आपके साथ नहीं है, ना ही आप उसे प्रिडिक्ट कर सकते हो, क्योंकि that totally depends upon the strength of the collision, और कोलिजन की स्ट्रेंथ आपके हाथ में नहीं होती। वाइल ऑन अदर हैंड जब आप Characteristic X-Rays की बात करते हो तो you know that वो तो है ही एनर्जी डिफरेंस की वजह से। अच्छा, यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट आपको मैं पॉइंट बताते चलता हूँ जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में अक्सर काम आ जाता है। क्या आप Characteristic X-Rays की एनर्जी बदल सकते हो या क्या आप कंटिन्यूअस X-Rays की एनर्जी बदल सकते हो? आपके पास जवाब इसका ये है कि आप Characteristic X-Rays की एनर्जीज को चेंज नहीं कर सकते। उसकी वजह कि इनकी एनर्जी तो डिपेंड करती है एनर्जी ऑफ द ऑर्बिटल्स के ऊपर, और ऑर्बिटल्स की एनर्जी फिक्स होती है, वो कम ज़्यादा नहीं कर सकते आप। दैट्स वाई Characteristic X-Rays की जो एनर्जी है वही रहेगी, लेकिन आप कंटिन्यूअस X-Rays की एनर्जी के साथ प्ले अराउंड कर सकते हो। कैसे? आप वोल्टेज बढ़ाओ, वोल्टेज बढ़ाओगे काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो जो स्ट्रॉन्गेस्ट आपके पास निकलेगा उसकी एनर्जी मजीद बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब ये कि आप कंटिन्यूअस X-Rays की एनर्जी को तो वेरी कर सकते हो, आप वोल्टेज बढ़ा के उसको स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, वोल्टेज कम करके उसको वीक कर सकते हो, लेकिन Characteristic X-Rays की एनर्जीज को आप बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते। तो ये हमारे पास एक कंपैरिजन था X-Rays का कि X-Rays किस तरह से प्रोड्यूस की जाती हैं, X-Rays Characteristic X-Rays कौन सी होती हैं, Inner Shell Transition क्या होती है और कंटिन्यूअस X-Rays कौन सी होती हैं।